Hello everyone, welcome back to this math and trigonometric previous question से चल रही है से CCJL, CHSLD यो 2014 का question है ए बर्टिकल पोल ए बर्टिकल टावर आ स्टेंडिग उन दे सेम लेवल ग्राउंड Height of the pole is 10 meter, from the top of the pole, the angle of elevation of the top of the tower and the angle of depression of the foot of the tower are 60 degree and 30 degree respectively the height of the tower देखो तरह चीज आपको क्या लग रहा कि पोल से टावर के हाइड ज्यादा है या फिर कम है यह समझने के लिए थोड़ा सा इमेज को हम लोग पहले गलत तरीके से ड्रॉ करेंगे हम लोग समझ लो ते पोल बड़ा है और टावा छुटा है यह पोल है जिसका लेंध दिया है दश मेटर और टावर है इसका लेंध है एच अगर गलती से हमने गलत इमेज बना भी लिया तब देखो कैसे सही होजाएगा from the top of the pole angle of elevation of the top elevation मतलब उपर चलना है तो sir height of the tower क्या हो जाएगा side height of the tower pole of the tower से जादा बन जाएगा तो ये pole ले लो ये tower ले लो angle of elevation of the top of the tower कितना दिखा रहा है तो 60 degree and angle of depression is 30 degree तो sir angle of depression of the foot and angle of depression of the foot 30 degree ठीक है तो ये 30 degree मतलब इधर भी 30 degree लिख सकते हो तो ये वाला 30 degree अगर होता है तो इधर भी 30 degree लिख सकते हो तो हमें क्या दिया हुआ ये 30 लिखो इधर का जरुवती नहीं है ठीक है then the height of the tower बहुत बढ़िया अब देखो sir ये अगा 30 है ये दोनों parallel है और ये intercepted line है तो यहां से क्या मिल जागा sir ये ये angle 30 degree हो जाएगा 30 का opposite वाला side 10 दिया हुआ था तो 60 का opposite वाला side कितना हो जागा sir 10 root 3 basement अगर 10 root 3 है ये कितना हो जाएगा ये चोटव वाला triangle का 30 degree का opposite वाला side क्या हो जाएगा sir 10 गुना 3 root 3 गुना हो गया? हाँ साथ तो 30 तो यह 30 है और नीचे इच कितना था सही है तो 10 है क्योंकि यहां से same length of pole हमने यहां पे काट लिया तो 30 plus 10 कितना हो जागा 30 plus 10 बराबर 40 meter is the correct answer of the height of the tower ठीक है यहां तो clear है अच्छा यह देखो telegram channel का link है यहां पे video मिलता है यहां पे description में link मिल जाएगा बस बहुत कुछ है अब जरूर बताना कैसा लगा यह question कितना सकंड में आप बना पार ओके sir thank you bye bye stay tuned for the next class